सरोकार।
नमस्कार, मैं हूँ गौरव श्रीवास्तव। आप हमारे साथ देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम बात अपने देश की। यूँ तो उत्तर प्रदेश समेत पूरे देश में तमाम तरह के मुद्दे इस समय हावी हैं और हर मुद्दे पर समय सियासत हो रही है। मुद्दों की शुरुआत की बात करें तो पहले विधानसभा चुनाव रहे, एग्जिट पोल को गलत बताया गया, परिणाम आए, सैंतीस साल पुराना मिथक तोड़ा गया, योगी सरकार दोबारा आई, उसका कार्यकाल शुरू हुआ और पहले के अपेक्षा ज़्यादा सक्रियता, ये भी मुद्दे रहे। उसके बाद जो मुद्दा gyanvapi masjid का रहा वो भी चर्चा में रहा। उसके बाद अभी श्री कृष्ण जन्मभूमि ईदगाह का मुद्दा चर्चा में चल रहा है। कभी तेजो महालय ताजमहल की बात होती है तो कभी विष्णु स्तंभ कुतुब मीनार की बात होती है और लगातार कई तरह के मुद्दे इस समय चर्चा में हैं। पर इस समय जो मुद्दा चर्चा में है वो अहम मुद्दा इसलिए है क्योंकि इस पर जो राजनीति है वो अब वैश्विक हो गई है। वैश्विक इसलिए कहूंगा क्योंकि भारत के मुद्दे पर, भारत के आंतरिक मामले के मुद्दे पर अब जो विदेश है ओआईसी यानी जो ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कॉर्पोरेशन जो है संगठन है जिसमें संतावन देश शामिल है, मुस्लिम देश, उन्होंने निंदा की है। उनका कहना है कि नुपुर शर्मा ने जो बयान दिया है वो गलत है और इस पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए। हालाँकि भारत सरकार की तरफ से जवाब दिया गया कि कार्रवाई की गई है, उनको पार्टी से निष्कासित किया गया है। उसके बाद लगातार तीन जून को जब कानपुर में जुमे की नमाज हुई उसके बाद वहां पत्थरबाजी की गई। पत्थरबाजी ऐसी की गई कि सभी जगह देखने वाला था, सभी चैनल से लेकर अखबार तक। और उस पत्थरबाजी के बाद जब अगला जुमा आया दस तारीख को तो फिर पत्थरबाजी की गई और इस बार कानपुर नहीं की गई, इस बार उत्तर प्रदेश के पांच से छह जिले भी रहे और साथ ही साथ रांची में भी की गई, दिल्ली में भी हुई, राजस्थान में भी हुई। तो ये पत्थरबाजी का जो मामला था, प्रदर्शन का मामला था, ये जो पहले कानपुर में हुआ था उसके बाद ये देश के कुछ जिलों में और कुछ राज्यों में जाके चलता रहा। कहने के बाद अगर कहें कि अगर यहां पर पैगंबर साहब पर जो टिप्पणी की थी नुपुर शर्मा की, वो नुपुर शर्मा की अगर टिप्पणी की बात करें तो टिप्पणी हुई, उसके बाद जो प्रदर्शन था वो केवल एक जिले में हुआ, कानपुर में तीन जून को। और जब वो प्रदर्शन किया गया तो कहा गया कि ये हम उस आ, जो टिप्पणी थी उसकी हम लोग निंदा करते हैं और उसके चलते हम यहाँ बाजार बंद करा रहे हैं और विरोध प्रदर्शन हम कम कर रहे हैं। और हालाँकि इसकी योजना पूरी तरह से बनाई गई थी, जैसा कि सूत्रों के साथ निकल के आ रहा है कि पीएफआई से भी ये योजना पोषित थी और कई बड़े नाम हो रहे हैं। और अब तक पूरे हम पत्थरबाजी के प्रदर्शन की बात करें, दंगा तो इसलिए नहीं कहेंगे कि दो समुदाय के यहाँ पर नहीं थे, प्रदर्शन करेंगे, हिंसा की बात कहेंगे, और इसमें करीब करीब तीन सौ से पैंतीस से ज़्यादा लोग गिरफ्तार किए गए, कई बड़े बड़े नाम भी शामिल हैं। तो वही जो जिन्होंने पत्थरबाजी की, लोगों को चोटिल किया, सरकारी संपत्ति को नुकसान पहुंचाया, उनके खिलाफ कार्रवाई शुरू हो गई और कार्रवाई के साथ साथ पोस्टर भी छापे गए और पोस्टर चिपकाए गए। और पोस्टर चिपकाने के बाद आलम यह रहा कि जो पत्थरबाजी कर रहे थे उन्होंने स्वयं जाके थानों में सरेंडर भी किया।
और योगी सरकार अपने एक्शन मूड के हिसाब से तमाम तरह के जो धाराएं थी उन पर लगाई गई और कहा जा रहा है कि ये एक नज़ीर साबित होना चाहिए कि अगर देश में आप कानून तोड़ेंगे तो आपके खिलाफ वही सलूक होगा जो एक अपराधी के साथ होता है। और उसके बाद से लगातार हम देख रहे हैं कि सरकार द्वारा बुलडोजर भी चलाया जा रहा है और ये बुलडोजर अतिक्रमण पर चलाया जा रहा है। सूत्रों के मुताबिक कहा जा रहा है कि जब जहां कानपुर में यह मामला हुआ है वहां पर भी शत्रु संपत्ति पर लोग अवैध कब्जा किए हुए थे और उन पर कार्रवाई हो रही थी, जिस कार्रवाई से लोग परेशान हुए और परेशान के फलस्वरूप एक पटकथा रची गई और इस टिप्पणी का सहारा लेके वहां पर बवाल किया गया और बवाल भी ऐसा कि वहां के डीएम तक हटा दी गई। हालांकि इस तरह की सूचना नहीं थी और सूचना तंत्र पूरा सक्रिय था, पर पता नहीं चल पाया कहां से योजना शुरू हुई, कैसे वायरल मैसेज किए गए, कैसे यहां पर लोगों को उकसाया गया। पर जो भी हुआ वो नुकसानदेह रहा, क्योंकि यहां पर एक कौम की छवि है वो देश के नज़रों में खराब भी हो रही। सरकार का कहना है कि जो कार्रवाई हो रही है वो एक मानक के हिसाब से हो रही है, उनको नोटिस जारी किया गया था, वो लगातार उस नोटिस का जवाब नहीं दे रहे थे और फलस्वरूप हमने उनकी जो स्थान है, जो मकान है, जो बिल्डिंग है, उस पर हमने बुलडोजर चलाया। खैर बुलडोजर की अगर बात करें तो बुलडोजर की जो घटना है ये लगातार उत्तर प्रदेश में होती आ रही है और माफिया चिन्हित कर करके उनके जो अवैध संपत्ति है उस पर बुलडोजर चलाया जा रहा है। भाई अतिक्रमण है, अवैध संपत्ति आपने जुटाई है तो कार्रवाई करना तो कानून काम है और एक कानून के दायरे के तहत वो कार्रवाई की जा रही है। और अगर आपके पास अति, आपके अतिक्रमण के या जो आपका मकान है उसके एक, एक सही साक्ष्य है, दस्तावेज है, सबूत है, तो निश्चित रूप से आपके खिलाफ कार्रवाई नहीं होगी। और यहाँ तक कि मैं आपको बता दूं कि अमरोहा के एक विधायक रहे महबूब अली, उन्होंने अपने अवैध अतिक्रमण को कल स्वयं तोड़ लिया। उनका कहना था कि नोटिस आया था और नोटिस के बाद पुलिस कार्रवाई करती, उसके पहले ही हमने स्वयं लोगों को बुलाकर, मजदूर बुलाकर अपने अवैध अतिक्रमण को हटा लिया। तो इस बात से बात स्पष्ट होती है कि अवैध अतिक्रमण था और उसको हटाया गया कि उनको लग रहा था कि यह तोड़ा जाएगा। और जब अवैध अतिक्रमण होता है तभी लोग उसको तोड़ते हैं, ऐसा नहीं था कि उनका जायज बना हुआ था। तो एक बात तो साफ है कि अगर अवैध अतिक्रमण है तो उस पर कार्रवाई हो रही है। अब कार्रवाई यहाँ पर यह कहा जा रहा है कि जो कानपुर में जो अपराधी रहे, जो आरोपी रहे, हयात हाशमी, उनका नाम रहा, उनकी जो संपत्ति रही उस पर भी बुलडोजर चलाया गया, प्रयागराज में बुलडोजर चलाया गया और जो ये रूपरेखा है ये कानून के दायरे में रची जा रही है। भाई नोटिस दिए जा रहे हैं, नोटिस के बाद कार्रवाई हो रही है तो दिक्कत क्या है?
पर इन सभी बातों के बीच में एक बात साफ होती है कि हम भारत के नागरिक हैं, राजनीतिक पार्टियां हैं, जनता के प्रतिनिधि हैं, देश हमारा है, तो सबसे पहले होना चाहिए राष्ट्रहित सर्वोपरि। यानी हम इस देश के नागरिक हैं, हमारे लिए सबसे पहले होना चाहिए राष्ट्र। तो राष्ट्र को हम नुकसान क्यों पहुंचाते हैं? भाई राष्ट्र को नुकसान पहुंचाना अपने आप को नुकसान पहुंचाना हुआ। मैं मानता हूं कि संविधान के अनुच्छेद 25 से 26, 27, 28 के तहत आपको धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार मिलता है। आप अपने हिसाब से पूजा कर सकते हैं, उपासना कर सकते हैं, गुणगान कर सकते हैं, कीर्तन कर सकते हैं और साथ ही साथ अपने धर्म का प्रचार कर सकते हैं। ये आज़ादी आपको भारत का संविधान देता है, पर पत्थरबाजी की आपको आज़ादी भारत का संविधान नहीं देता है कि आप पत्थरबाजी करें और आप अपनी मांगों के लिए हिंसक हो जाएं। भाई यहां पर अगर धार्मिक बयानबाजी की बात करें तो धार्मिक बयानबाजी हमारे देश में आज पहली बार नहीं हुई है, ये लगातार होती चली आ रही है। जब से सोशल मीडिया एक्टिव हुआ है तब से ये बयानबाजी के दौर तो और सक्रिय हो गए हैं। व्हाट्सएप मीडिया, फेसबुक मीडिया के, यूट्यूब के माध्यम से तमाम लोग बयानबाजी जारी करते हैं और उसको वायरल कर देते हैं। और जो बयानबाजी है वो इस तक हद तक होती है कि उसमें कह दिया जाता है कि दूसरे धर्म के ऊपर बड़ी बड़ी टिप्पणी कर दी जाती है। ऐसा नहीं है कि केवल यहाँ पर एक बयान की हम चर्चा कर रहे हैं, यहाँ पर पहले भी कई ऐसे बयान रहे हैं जिस पर हिंदू धर्म के लोगों की आहत हुई है, अन्य धर्म के लोगों पे भी बयानबाजी हुई है। तो बयानबाजी अगर हुई है तो उसके लिए आप कोर्ट में जाते हैं, आप याचिका दाखिल करते हैं। अगर किसी फिल्म में या किसी कार्यक्रम में या कोई ऐसी आपको लगता है यहाँ पर आपकी धार्मिक भावनाओं को क्षति पहुंच रही है तो उसके लिए हम कोर्ट में जाते हैं और कोर्ट उस पर सुनवाई करता है, बाद में फैसला भी आता है। कई फिल्में ऐसी रही जिनमें जब याचिका डाली गई उसके बाद फिल्मों से वो दृश्य तक हटाए गए, यानी जो विवादित चीजें उसको हटा दिया जाता है। ऐसी प्रक्रिया हमारे यहाँ न्याय संहिता में है और कार्रवाई भी होती है। पर जब मामला कार्रवाई का आता है तो नाराजगी किस बात की? भाई अगर पत्थरबाजी हुई है और कोई पत्थरबाजी किया है, लोगों को चोटिल किया है, सरकारी संपत्ति को नुकसान पहुंचाया है, तो उसके खिलाफ कार्रवाई तो जायज है। बुलडोजर की कार्रवाई हो रही है, अवैध अतिक्रमण की हो रही है, उसको इस सिरे से जोड़ना कहां तक सही है? और जो गलत करके बैठा हुआ है, जिसने अवैध अतिक्रमण किया है, अवैध निर्माण किया है, तो, तो कार्रवाई उस पर होना लाजमी है। पर हम देश इसको क्यों नहीं सोचते हैं? राजनीतिक पार्टियां अपने अपने बयान देती है, ये इंसाफ नहीं है। एक पार्टी की सुप्रीमो ने बयान दिया कि विशेष समुदाय को यहाँ पर टारगेट किया जा रहा है, तो विशेष समुदाय का ही तो यहाँ पत्थरबाजी का रोल रहा।
भाई यहाँ पर भी पत्थरबाजी की गई, वो एक तरफा की गई, कोई और इसमें नहीं है। अब, अब कौन था, क्या साजिश रही, वो तो जांच का विषय है, लगातार इस पर जांच चल रही है और बड़े बड़े नाम भी इसमें सामने आएंगे और लोगों के संबंध भी बताए जा रहे हैं। आने वाले समय में क्या जो खुल के आएगा ये भी देखने वाली बात होगी। पर जब हाँ राष्ट्र की बात होती है तो हम एक तरफा क्यों हो जाते हैं? पत्थरबाज पत्थरबाज है, चाहे वो किसी भी धर्म का हो। आतंकी आतंकी है, चाहे वो किसी भी धर्म का हो। आतंकवादी आतंकवादी, चाहे वो किसी धर्म का हो, और अपराधी अपराधी है, चाहे वो किसी भी धर्म का हो, किसी मजहब का हो, किसी जाति का हो। हमारे यहाँ की न्यायपालिका किसी धर्म, जाति, समुदाय को देखकर निर्णय नहीं लेती और ना ही वो संज्ञान लेती है। और न्यायपालिका के लिए सब बराबर है और जो भी याचिका कोर्ट में जाती है तो कोर्ट उस पर फैसला लेती है। और न्यायपालिका की अगर हम बात करें तो तमाम ऐसे विवाद रहे जो कि अमर हो गए थे। मैं अगर राम मंदिर और बाबरी मस्जिद विवाद की बात करूं तो लगभग लगभग चार सौ अंठानवे साल पुराना मामला था, लगातार चलता आ रहा था और नवंबर 2019 में इस मामले का पटाक्षेप हुआ और 5 अगस्त 2020 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उस रामलला मंदिर की शिलान्यास किया और अब लगातार उसमें निर्माण का कार्य जारी है। यह कोर्ट का ही आदेश था जिसको दोनों धर्मों के लोगों ने शहर स्वीकार किया। हालांकि कुछ प्रतिक्रिया आई थी, पर दोनों पक्षों का कहना था कि हमें सुप्रीम कोर्ट का, जो हमारे देश की सर्वोच्च अदालत है, उसका हमको फैसला मानना है। तो जब हम बड़े-बड़े विवादों पे वो फैसला मान लेते हैं तो इस विवाद पर हम कोर्ट क्यों नहीं गए, याचिका दाखिल क्यों नहीं की गई, यहां पर एकजुट होकर ज्ञापन क्यों नहीं दिए गए? और प्रदर्शन यहां पर सामूहिक तौर पर, जैसा कि सीए एनआरसी में हो रहा था कि आप धरना प्रदर्शन कर रहे थे, आप ऐसा भी कर सकते थे, पर यहां पर पत्थरबाजी क्यों की गई? और पत्थरबाजी ऐसी कि टनों पत्थर छतों पर थे, टनों पत्थर ठेलों से लाए गए थे। भाई इसको तो गलत ही कहेंगे। और ऐसी पत्थरबाजी हुई कि फायरिंग तक की गई, लोगों की जान भी गई। तो ऐसा हिंसक मांग, ऐसा हिंसक प्रदर्शन तो किसी भी श्रेणी से सही नहीं साबित किया जा सकता। आपकी कोई समस्या है, आपको किसी बात से दिक्कत है तो आप कोर्ट के माध्यम से कह सकते हैं, आप शांतिपूर्ण प्रदर्शन करके ये बात कह सकते हैं। और पर जुमे की नमाज, जो कि सबसे पाक नमाज मानी जाती कहा जाता है, और बड़ी संख्या में लोग जुमे नमाज में जाते हैं और जमात में बैठ के नमाज करते हैं, उस जुमे की नमाज को हम एकजुट होकर वहां पर नमाज पढ़ते हैं, ऊपर वाले की प्रार्थना करते हैं और उसके बाद फिर हम पत्थरबाजी करते हैं। तो ये दृष्टिकोण तो समझ के परे है। और साथ ही साथ यहाँ पर निंदा भी वैश्विक स्तर पर रही। मैंने आपको बताया ओआईसी संगठन ने भी निंदा की। तो मेरा कहना यह है कि अगर निंदा आप कर रहे हैं तो तमाम देशों में जहां पर मुसलमानों का शोषण हो वहां भी निंदा करिए। चीन में अगर ये मुसलमानों का शोषण किया जा रहा है, कई बार वहां से रिपोर्ट आई है, तो उस पर भी आपको बोलना चाहिए। और देश का मामला है, गंगा जमुनी तहजीब है हमारे देश में, हमारे देश में सभी धर्मों को समान स्वतंत्रता प्राप्त है, तो फिर आप बोलने वाले किससे बोलते हैं? और यहाँ पर जो अन्य राज्य हैं वहां पर कोई सरगर्मी नहीं, वहां पर कोई बवाल नहीं। तो निश्चित रूप से ये बवाल जो रहा, जो ये साजिशन रहा, और इसकी परतें जो है खुलती जा रही हैं कि एक पोषित साजिश के तहत ये चीजों को अंजाम दिया गया। दिल्ली में, उत्तर प्रदेश के पांच सात जिलों में, रांची में, तो ये जो प्रदर्शन रहा ये सुनियोजित था, क्योंकि अगर सबको दिक्कत होती तो ये प्रदर्शन देशव्यापी हो सकता था, पर ये देशव्यापी नहीं हुआ। इसका साफ तौर पर अर्थ है कि ये एक सुयोजना के तहत विशेष धर्म के लोगों को बदनाम करने का प्रयास किया गया। और अगर बदनाम करने का यह प्रयास किया गया तो अब इस धर्म के जो बड़े धर्मगुरु हैं उनकी जिम्मेदारी है कि समाज को एक संदेश दे कि यह जो करने वाले हैं हम उनके साथ नहीं हैं। जिन्होंने हिंसक प्रदर्शन किए, जिन्होंने पत्थरबाजी की, वो हमारे धर्म में ये नहीं सिखाया जाता कि आप किसी भी चीज़ के लिए प्रदर्शन करें, किसी की जान लें, किसी चोट करें। और अगर हम कोई बात हमारे अंदर है, कोई समस्या है, तो उसके लिए हम कानून का सहारा ना लें। धर्म आपको पूजा करने की इजाजत देता है, धर्म आपको धार्मिक प्रचार की इजाजत देता है, धर्म आपको आपकी स्वतंत्रता के हिसाब से ईश्वर मानने की इजाजत देता है, पर धर्म आपको यहाँ पर पत्थरबाजी की इजाजत नहीं देता। कोई धर्म, दुनिया का कोई धर्म आप ले लीजिए, किसी धर्म में यह नहीं कहा गया है हिंसा करिए। हिंसा के लिए किसी धर्म में कोई जगह नहीं है। पर यहाँ पर धर्म को हिंसा से जोड़ दिया गया है और यहाँ पर धर्म की स्थिति को स्वाभिमान पर पूर्वक लेते हुए और अब वो धार्मिक जो उन्माद है वो उन्माद हिंसक प्रदर्शनों में बदलता जा रहा है। और यहाँ पर एक जिम्मेदारी सबसे बड़ी बात नेताओं की भी है, जो हमारे यहाँ की राजनीतिक हस्तियां हैं, जिनके बड़ी संख्या में फॉलोअर हैं, जिनको बड़ी संख्या में मानने वाले लोग हैं, ये उनकी जिम्मेदारी भी है कि वो सही मार्गदर्शन करें, वो सही बयानबाजी करें। हमको अपने देश में किसी चीज को भड़काना नहीं है, हमको अपने देश में किसी चीज का जो समस्या हुई है उसका निदान करना है, शांतिपूर्वक उसका हल करना है।
जो भी बात है वो कानून के मामले से कार्रवाई चल रही है। अगर नुपुर शर्मा की बात करें तो उन पर भी कार्रवाई हुई है और लगातार उन पर केस दर्ज हुए हैं और कानूनी प्रक्रिया चल रही है। ये आपके पत्थरबाजी करने से, हिंसक प्रदर्शन करने से कानूनी प्रक्रिया पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। सरकार अपना काम कर रही है, सरकार ने अपनी जो ज़िम्मेदारी थी वो निभाई है और कानून अपनी ज़िम्मेदारी निभा रहा है। हो सकता है आने वाले समय में उनको इसकी सजा मिले, पर आपकी ज़िम्मेदारी है कि आप अपने देश की संपत्ति को नुकसान ना पहुंचाएँ। आप भारत के नागरिक हैं और भारतीय होने के नाते आपका ये अधिकार है और आपकी ज़िम्मेदारी भी है। अगर आपका अधिकार धार्मिक स्वतंत्रता का है तो आपका ये नैतिक अधिकार ये भी है कि आपको देश की संपत्ति को नुकसान नहीं पहुंचाना है, आपको देश की संपत्ति के साथ खिलवाड़ नहीं करनी है, आपको देश की सहिष्णुता का गलत नहीं करना है, आपको देश की छवि के साथ गलत नहीं करना है, आपको देश की आन बान शान तीनों का ख्याल रखना है। क्योंकि हिंदुस्तान एक ऐसा देश है जहाँ पर सभी धर्मों को धार्मिक स्वतंत्रता की आजादी है। धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र है हमारा। यहाँ पर सभी धर्मों को लोग मिलजुल के साथ रहते हैं। हम ईद भी मनाते हैं तो हम दिवाली के फटाखे ही फोड़ते हैं, हम बकरीद भी मनाते हैं तो हम होली के रंग भी खेलते हैं। तो यहाँ पर इस तरह की भावना का प्रसार करना गलत है। और मैं अपने कार्यक्रम के माध्यम से तमाम नेताओं को निवेदन करना चाहूंगा कि अपनी बयानबाजी से इस देश का माहौल को खराब करने का प्रयास ना करें। जिस देश की आज़ादी में दोनों धर्मों के लोगों का विशेष योगदान रहा, वो धर्म की, उस देश की आज़ादी को हम क्यों विस्मृत किए हुए हैं? हम क्यों ऐसी बयानबाजी कर रहे हैं? हम क्यों बता रहे हैं कि नहीं ये गलत हो रहा है? अगर कोई बात गलत हुई है तो उसके लिए कानून जिंदा है, न्यायपालिका मौजूद है, सरकार मौजूद है, व्यवस्था मौजूद है और कार्रवाई हो रही है। और जो कार्रवाई बुलडोजर के माध्यम से हो रही है वो कार्रवाई अवैध अतिक्रमण पर हो रही है, उसका इस मामले से कोई लेना देना नहीं है। अगर अगर आप अवैध अतिक्रमण निर्माण करे हुए हैं, किसी शत्रु संपत्ति पर निर्माण बनाए हुए हैं, किसी की जमीन पर कब्जा किए हुए हैं, तो और आपने अगर अवैध संपत्ति जोड़ी हुई है तो निश्चित रूप से उस पर आने वाले समय में बुलडोजर चलेगा, क्योंकि नीति हो गई है, पॉलिसी बनाई है। आपको नोटिस जाएगा, अगर आपने नोटिस का पालन नहीं किया, जवाब नहीं दिया, तो निश्चित रूप से आने वाले समय में सरकार आपके साथ कोई रियायत नहीं बरतेगी। और इस बुलडोजर अभियान की जद में सारे लोग आते हैं, वो किसी भी पार्टी को, किसी धर्म को, किसी जाति को, यहाँ किसी को एक तरफ होकर टारगेट नहीं किया जा रहा है। हाँ, वो अलग बात है कि जिन्होंने पत्थरबाजी की, अगर उन्हीं के कोई अवैध निर्माण नजर आएंगे तो निश्चित रूप से यहाँ पे विपक्ष का उंगली उठाना जायज हो जाएगा कि भाई आप उन्हीं को तोड़ रहे हैं जिन्होंने पत्थरबाजी की है।
तो मैं इस बात को कहना चाहूँगा कि जिन्होंने अवैध निर्माण किया, अगर उन्होंने पत्थरबाजी की तो निश्चित रूप से पोस्टर भी चस्पा होंगे, गिरफ्तारी भी होगी, अवैध निर्माण पर बुलडोजर भी चलेगा। पर यहाँ पर राष्ट्र हित सर्वोपरि होना चाहिए। यहाँ पर राजनीतिक जो हमारे हस्तियां हैं उनको सोचना चाहिए कि हमको ऐसे बयानबाजी चलनी है जिससे हमारे माहौल देश में शांति फैले, शांति व्यवस्था बने। हमको देश को जलाना नहीं है, हमको देश को हिंसक प्रदर्शनों की आग में नहीं झोंकना है, हमको देश को आगे बढ़ाना है, विकास के पथ पे आगे बढ़ाना है। और विकास के पथ पे जब आगे बढ़ेगा जब हम एक भावना से आगे बढ़ेंगे। हमारे देश में वसुधैव कुटुंबकम की जो भावना है वो होना बहुत जरूरी है और उसी भावना के चलते हम आज तक आगे बढ़ते आए हैं और आने वाले समय में जिस भावना से हम चल रहे हैं तो हम विश्व गुरु भी बनेंगे। क्योंकि 2030 के एक रिपोर्ट के अनुसार 2030 में भारत में युवाओं की आबादी अंठावन से 60 परसेंट होगी और ये आबादी पूरे विश्व में किसी देश की नहीं होगी और युवाओं के कंधों पर देश की भविष्य होता है। और जब देश में इस इतने प्रतिशत युवा होंगे निश्चित रूप से देश हमारा तीव्र गति से प्रगति करेगा। वो देश जिसको हम विश्व गुरु बनाना चाहते हैं, वो देश जिसको हम आगे बढ़ाना चाहते हैं, वो देश जो अब अप्रत्याशित गति से बढ़ रहा है, पर देश में हमको सबसे पहले राष्ट्र हित की भावना का संचार करना बहुत आवश्यक है। चाहे हिंदू हो, चाहे मुस्लिम हो, चाहे सिख हो, चाहे ईसाई हो, और चाहे राजनीतिक पार्टी हो या जो भी हो, सरकार हो, कानून जो भी हो, उनके लिए राष्ट्र हित होना सर्वोपरि है कि अगर राष्ट्र हित ही है तभी हमारा बेहतर विकास होगा। हमको आपसी गिला शिकवा दूर करके तमाम ऐसे मुद्दों को जो जिन पे आपका दिक्कत है, समस्या है, उसके लिए आप कोर्ट जाइए, न्यायपालिका पर भरोसा रखिए। न्यायपालिका ने बड़े बड़े अमर जीवन हो चुके तमाम विवादों को बड़े शांति से सुलझाया है और उस फैसले को सभी धर्मों के लोगों ने माना है। तो यहाँ पर चर्चा इसलिए जरूरी है क्योंकि जो देश की संपत्ति से खिलवाड़ करेगा, जो देश के लोगों को नुकसान पहुंचाएगा, जो देश की आन बान शान को धक्का पहुंचाएगा और जो देश की छवि को नुकसान पहुंचाएगा, वो चाहे पत्थरबाज हो, चाहे आतंकी हो, चाहे अपराधी हो, वो निश्चित रूप से गुनहगार है। और यहाँ पर पत्थरबाज को पत्थरबाजी कहना चाहेगा क्योंकि यहाँ पर जो पत्थरबाजी करेगा वो देश के पक्ष में नहीं है। हम भारत के नागरिक हैं, चाहे हिंदू हो, चाहे मुस्लिम हो, चाहे सिख हो, चाहे ईसाई हो, सबको देश की भावना समझनी है, सबको समझना है कि राष्ट्र हमारा है और राष्ट्र को बेहतर रखने में हमारा ही योगदान है। अगर देश में हम पत्थर चलाएंगे तो पत्थर ही मिलेगा और हम देश में फूल बरसाएंगे तो फूल ही मिलेंगे, क्योंकि जैसा आप बोओगे वैसा ही काटोगे। तो आज की चर्चा में इतना ही। मुझे दीजिए अनुमति, नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।